ईंटों से बने पैटर्न, भाग दो, Brick पैटर्न्स, Part टू। आज हम जानेंगे कि ईंटों से कितने तरह के पैटर्न बनाए जा सकते हैं, ईंटों के पैटर्न का प्रयोग कहां-कहां किया जाता है और पैटर्न का प्रयोग क्यों किया जाता है।
आज तो लंच टाइम में बहुत मजा आने वाला है।
क्यों?
क्योंकि आज लंच टाइम में इंजीनियर सर हमें ईंटों के बहुत से पैटर्न दिखाएँगे।
हाँ, उसके लिए तो मैं भी बहुत उत्साहित हूँ।
सर, हम लोग आ गए। आप पैटर्न वाली फ़ाइल लाए हैं ना?
हाँ, पैटर्न वाली किताब लाया हूँ, उसे कैसे भूल सकता हूँ?
सर दिखाए ना अच्छे अच्छे पैटर्न।
देखिए, ये हैं मेरे चुने हुए ईंटों से बने पैटर्न।
वाह, ये कितना सुंदर पैटर्न है।
और इसको बनाना कितना कठिन भी है।
अगर आप इसके पैटर्न को समझ लो तो इसको बताना बिल्कुल भी कठिन नहीं होगा। मैं आपको यह पैटर्न बनाकर दिखाता हूँ। देखिए, सबसे पहले तीन-तीन ईंटों के समूह बना लेते हैं। अब इन समूहों से पहली लाइन बनाते हैं। उसके लिए एक समूह को इस तरह रखते हैं कि ईंटें सीधी-सीधी रहें। फिर अलग समूह को इस तरह रखते हैं कि ईंटें आड़ी-आड़ी रहें। फिर से एक बार समूह और एक आड़ा समूह। अब इसके नीचे की लाइन बनाते हैं। अब क्योंकि ऊपर वाली लाइन की शुरुआत सीधी ईंटों से हुई है तो इसकी शुरुआत आड़ी ईंटों से करेंगे। फिर इसके बाद सीधी ईंटें और फिर आड़ी ईंटें। इस तरह से पूरा पैटर्न बना लेते हैं।
हम्म अरे हाँ सर, ये तो बहुत आसानी से बन गया। और पैटर्न दिखाइए ना सर।
दिखाता हूँ। देखिए,
अरे वाह, ये पैटर्न तो बहुत सुंदर है।
सुंदर तो है, लेकिन इस डिजाइन में एक खास बात भी है।
क्या खासियत है सर?
ये डिजाइन एक मिरर हाफ है।
मिरर हाफ़ मतलब?
मतलब अगर आप इस डिजाइन को आधा कर दो और फिर उसे मिरर यानी शीशे में देखो तो आपको पूरी डिजाइन दिखाई दे जाएगी।
हाँ सर, मतलब जैसी डिज़ाइन आधे हिस्से में है, वैसी ही दूसरे हिस्से में भी।
बिल्कुल सही नेहा। अब देखिए ये डिजाइन।
सर, ये तो वृत्त यानी सर्कुलर आकार की है। ये सीधी सीधी ईंट से बनी है।
हाँ, ये सीधी सीधी ईंटों से बनी है। आप भी ऐसे डिजाइन को घर पर बनाकर देखिए।
ज़रूर देखेंगे सर।
देखिए, आपको ईंटों से बनी एक और सर्कुलर डिजाइन दिखाता हूं। ये देखिए।
सर, ये डिज़ाइन भी बहुत सुंदर है।
अब आपको मेरा एक पसंदीदा पैटर्न दिखाता हूं। बचपन में जब क्रिकेट खेलते समय हमारे पास स्टंप नहीं होते, तब हम ईंटों से ऐसा विकेट बना लिया करते थे।
ओह, समझ गई सर। ये क्रिकेट से जुड़ा है, इसलिए आपका पसंदीदा है।
नहीं, इसके पसंदीदा होने का कारण यह है कि यह खास पैटर्न विकेट को मजबूती देता है, जिससे विकेट आसानी से नहीं गिरता।
इसको एक बार बनाकर देखें।
क्यों नहीं? देखिए, सबसे पहले तीन ईंटों को एक के ऊपर एक रख दीजिए। उसके बाद इस ईंट को इनके साइड में इस तरह रखिए। अब फिर से तीन ईंटों को एक के ऊपर एक रखेंगे, लेकिन इस बार इस तरफ़। इससे इस विकेट को मजबूती मिलती है। अब इन तीन ईंटों के साइड में एक ईंट खड़ी करके रख देंगे। ठीक ऐसा ही पैटर्न एक बार फिर दोहराएँगे।
सर, अब दीवारों के पैटर्न दिखाएँ ना।
ज़रूर, देखिए दीवार के मैं आपको दो पैटर्न दिखाता हूँ। यह है पहला पैटर्न। यह तब बनाया जाता है जब हमको पतली दीवार बनानी हो। और यह है दूसरा पैटर्न। यह तब बनाया जाता है जब हमें दीवार थोड़ी मोटी बनानी हो।
सर, अब जाली के भी अलग-अलग पैटर्न दिखाइए ना।
देखिए जाली के पैटर्न।
वाह सर, जाली तो बहुत सुंदर सुंदर है।
सबसे सुंदर जाली तो मैंने अभी तक आपको दिखाई ही नहीं।
फिर दिखाइए ना सर।
ये देखिए, लेकिन ये पतली ईंटों से बनी है।
सर, यह तो बहुत सुंदर है। मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा कि ईंटों से इतनी सुंदर जाली बनाई जा सकती है।
मैं अब आपको मेहराब यानी आर्च की डिज़ाइन दिखाता हूँ। ये देखिए,
सर, इतनी सुंदर सुंदर आर्च। ऐसा ही कोई एक हमारी कैंटीन में भी बन रहा है क्या?
ऐसा कुछ प्लान में तो नहीं है, लेकिन देखता हूँ अगर कुछ हो सकता है।
सर, ईंटों से बने फर्श, दीवार, जाली, खिड़की और मेहराब के पैटर्न तो देख लिए। कोई और जगह है जहाँ ईंटों के पैटर्न प्रयोग किए जाते हैं?
हाँ, मैं आपको एक और जगह दिखाता हूँ जहाँ ईंटों का प्रयोग किया जाता है। ये देखिए।
ये तो हमने देखा है गार्डन में।
बिल्कुल सही।
धन्यवाद सर, इतने अच्छे अच्छे ईंटों के पैटर्न दिखाने के लिए।
आपने बहुत सी डिज़ाइन देखी, पर आप यह बताइए कि आपने क्या सीखा?
सर, हमने सीखा कि ईंटों से बहुत से पैटर्न बनाए जा सकते हैं। ईंटों के पैटर्न को इमारतों के फर्श, दीवार, जाली, खिड़की, मेहराब और बगीचे में प्रयोग किया जाता है। ईंटों के प्रयोग से वृत्ताकार पैटर्न भी बनाए जा सकते हैं। कुछ पैटर्न मिरर हाफ़ हो सकते हैं। पैटर्न का प्रयोग सिर्फ़ डिज़ाइन के लिए ही नहीं होता, कुछ पैटर्न निर्माण को मजबूती भी देती है।
वेरी गुड, आप दोनों अच्छे इंजीनियर बन सकते हो।